हाय गाइस, यूनिलीवर का एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है सिर्फ क्लीनिंग क्रीम। तो आज की वीडियो में हम देखते हैं इसका रिव्यू एंड डेमो। तो शुरू। ये 500 ml की बॉटल है, इसकी M R P two hundred seventy five rupees है, लेकिन हमको अमेज़ोन से वन हंड्रेड सेवेंटी एट रुपीज़ में मिल गई। ये ना मल्टीपर्पज़ क्रीम है और मैंने इसको कहाँ कहाँ नहीं यूज़ किया, अभी मैं आपको पूरा दिखाने वाली हूँ। तो घर के ये जो कॉर्नर्स होते हैं ना, यहाँ पे ना तो हाथ पहुँचता है ना तो जूना पहुँचता है, किसी से भी ये क्लीन नहीं होते, चाहे कितना भी रगड़ लो। वहाँ के लिए क्या करो, ब्रश के ऊपर ये क्रीम थोड़ी सी निकालो और फिर कोने को ऐसे घिस दो, ठीक है। और उसके बाद हमको ना तो इसको धोना है ना कुछ करना है, बस एक सूखे कपड़े से इसको ऐसे पोंछ दो और देखना बिल्कुल जादू की तरह गायब हो जाएगी पूरी मिट्टी। तो पूरे घर के किनारे क्लीन करने का काम तो आप इससे बिंदास आराम से कर सकते हो। उसके अलावा जैसे आप किचन की सिंक को क्लीन करना चाहते हो, वहाँ पे कोई भी चिकनाई होगी, ग्रीस होगी, उसको ये बड़े आराम से निकाल देता है। और किचन की सिंक के साथ साथ आप इसको किचन स्लैब पे और जो किचन में टाइल्स हैं या कहीं भी आपको जो ग्रीस मार्क दिख रहा है ना, आपको लग रहा है कि ये नहीं निकलने वाला, ये तो इम्पॉसिबल है, वहाँ पर इसको ट्राई करके देखना। टेक्सचर इसका क्रीमी है और खुशबू इसकी बिल्कुल शैम्पू जैसी है और थोड़ी देर तक रहती है इसकी खुशबू। खुशबू बहुत ही अच्छी है। मैंने इसको कहाँ कहाँ नहीं यूज़ किया, मैंने इसको ना पंखे के लिए भी यूज़ कर लिया। मतलब पंखे पे जो होता है ना, काफ़ी टाइम के बाद ऐसे काले दाग पड़ जाते हैं जो लगता है कि ये नहीं जाने वाले, उस पर कपड़े के ऊपर थोड़ा सा ये क्रीम निकाला और पंखे को बस इसको रब किया इस तरीके से, और देखो पंखा भी बिल्कुल साफ़ हो गया यार। मतलब वरना इसको ना साबुन से घिस घिस के घिस घिस के बड़ा टाइम लगता था। इससे ना आपकी मेहनत बहुत कम हो जाती है और बहुत इजीली निकल जाता है इसमें से धूल मिट्टी चिकनाई। और अभी और भी बाकी है, आप इसको बाथरूम में वॉश बेसिन को चमकाने के लिए या ये जो बाथरूम के टैप्स होते हैं ना, उस पर भी ब्रश से घिस दो ना, एकदम चमकने लग जाते हैं। कंसिस्टेंसी इसकी थोड़ी रनी है लिक्विड की, तो ध्यान रखना जब आप इसको ड्रॉप करो तो ज़्यादा क्वांटिटी ना टपक जाए। एक चीज़, आप इसको लेदर पे, टेक्सटाइल कपड़ों पे यूज़ नहीं करना है। और कोई लकड़ी का है या पेंटेड अल्मोनियम का काम है, वहाँ पे ज़्यादा रबिंग नहीं करनी, वहाँ पे हल्का सा रब करके और ऐसे पोंछ दो, बस इतना ही करना है। तो ऑयली सरफेस को एकदम स्मूथ बनाने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। और स्पेशली जो किचन की ग्रीस है, पंखों के ऊपर जो ग्रीस जम जाती है, आपके एग्जॉस्ट फैन जो क्लीन करना इम्पॉसिबल होता है वहाँ के लिए, और जो दीवार के कॉर्नर, इन तीन जगहों के लिए तो इससे अच्छा प्रोडक्ट नहीं है। और कोई बर्तन जल जाता है या किसी बर्तन में बहुत ज़्यादा चिकनाई रह जाती है जो नहीं निकल रही है, उसको क्लीन करने के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसको यूज़ करने से हाथों पे वैसे तो कोई इफेक्ट नहीं है, हाथों के लिए सेफ़ है, लेकिन ना थोड़े ड्राई ड्राई हो जाते हैं, तो इसको यूज़ करने के बाद आप मॉइस्चराइज़र लगा लो या कोई भी क्रीम लगा लो, फिर ठीक है। तो ये प्रोडक्ट ऐसा है जो हमेशा आपके घर में होना चाहिए।
इसको ट्राई करना बनता है। तो अब तो मैंने इसके बारे में आपको सब कुछ बता दिया, और फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ लेना, और वीडियो पसंद आया तो चैनल को Subscribe. Bye bye.